What's up guys, I hope you are doing well. So dear students, आज हम डिस्कस करेंगे Chemistry 2 Unit 9 का जो चैप्टर है hydrogen, उसका पार्ट 4, जिसके अंदर हम बात करेंगे आपके कुछ रिएक्शंस के बारे में, जिससे पहले भी हम लोगों ने कुछ रिएक्शंस पढ़ी थी। और जो आज का मेन टॉपिक रहेगा वो आपका major uses of hydrogen, hydrogen का कहाँ कहाँ यूज़ है, hydrogen गैस को हम कहाँ कहाँ इंडस्ट्रियल यूजेस क्या है, घरेलू यूजेस क्या है, या किस किस जगह पर किन केमिकल में hydrogen गैस का यूज होता है। ओके गाइज, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हमारी एक रिएक्शन है कि रिएक्शन विद मेटल्स, hydrogen जब मेटल्स के साथ रिएक्शन करते हैं तो क्या होता है। तो विद मेनी मेटल्स, बहुत सारे मेटल्स hydrogen के साथ रिएक्शन करके, लेकिन कब रिएक्शन करेंगे, हाई टेम्परेचर पर। हाई टेम्परेचर पर जब रिएक्शन, क्यों? क्योंकि भाई मेटल्स है मतलब धातु, मतलब हार्ड रहते हैं, जैसे लोहा आपका आयरन हो गया, फेरस हो गया, एल्युमिनियम हो गया, तो क्या ये कम टेम्परेचर पर क्या ये पिघलेंगे? नहीं पिघलेंगे। जब पिघलेंगे नहीं तो क्या रिएक्शन करेंगे? नहीं करेंगे। इसीलिए क्या होता है, ये हाई टेम्परेचर पर इनसे रिएक्शन होती है और ये क्या बनाते हैं, हाइड्राइड्स बनाते हैं। जैसे ये रिएक्शन देख लीजिए, आपका डाई hydrogen है, hydrogen है आपका, और आपका ये मेटल है, कोई भी एम का मतलब यहाँ पर मेटल, कोई भी मेटल हो सकती है। मान लीजिए हमने क्या ले लिया, एल्युमिनियम ले लिया, आपका एच टू था, आपने ले लिया एल्युमिनियम, कितने अणु, टू अणु, ठीक है। अब ये क्या बन जाएगा, एल्युमिनियम हाइड्राइड बन जाएगा, एल्युमिनियम हाइड्राइड बन जाएगा। ओके गाइज, तो आई इसी तरह अगर कोई भी आपकी, आ, जो है एल्कली मेटल होगा तो वो आपके इससे रिएक्शन करेगा एल्कली, और आपका ये क्या बना लेगा, आपका hydrogen हाइलाइड, hydrogen हाइड्राइड बना लेगा, हाइड्राइड्स बन जाएंगे। ओके ना, जैसे एल्युमिनियम है तो एल्युमिनियम हाइड्राइड, फिर आपका फेरस होगा तो आपका आयरन होगा तो फेरस हाइड्राइड, इस तरह से आपके हाइलाइट्स बनते चले जाएंगे, हाइड्राइड्स बनते चले जाएंगे। तो अगर हम फिर हम बात करते हैं reaction with organic compound, organic compound से रिएक्शन करते हैं तो आपके बहुत सारे जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो आपका किसी कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, कैटलिस्ट मतलब हमने पिछले बार समझाया था, है ना, जो क्या करते हैं रिएक्शन को स्पीड को बढ़ा देते हैं खुद इसमें शामिल हुए बिना, एक कहानी भी आपको बताई थी, ठीक है। तो आपका क्या होता है, आपके जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं किसी कैटलिस्ट के प्रेजेंस में आपका हाइड्रोजनेटेड मतलब hydrogen से अभी रिएक्शन करके बहुत सारे कमर्शियल इंपॉर्टेंस के प्रोडक्ट देते हैं। फॉर एग्जांपल आपके हाइड्रोजेशन, जब हम हाइड्रोजनेशन करते हैं किसका, वेजिटेबल ऑयल्स का, ठीक है, किसके प्रेजेंस में, निकिल के प्रेजेंस में, तो क्या होता है, हमें एडिबल फैट्स मतलब आपका डालडा हो गया, आपका वनस्पति जो घी आता है, है ना, रत डालडा देख सुना होगा आप लोगों ने। उसके अलावा आपने आपका क्या कहते हैं जो सोयाबीन ऑयल आता है, है ना, वो सब इसके, इससे रिफाइन करके ही, इससे हाइड्रोजनेशन करके ही वो बनता है। वेजिटेबल ऑयल्स मतलब सरसों के ऑयल का या आपके लाही के ऑयल को जब हाइड्रोजनेशन किया जाता है then हमें प्राप्त होता है क्या, एडिबल फैट्स मतलब आपका वनस्पति घी, डालडा, इसके अलावा मार्गरीन वगैरह सब प्राप्त होता है। उसके अलावा हम हाइड्रोफॉर्मुलेशन करते हैं जब किसी का हाइड्रोफॉर्मेशन करते हैं किसका, एल्डिहाइड्स का, तो हमें क्या प्राप्त होता है, हमें आपका एल्कोहल प्राप्त होता है, ठीक है। हम एल्को हाइड्रो आपका हाइड्रोफॉर्मुलेशन कर दीजिए आपके एल्डिहाइड्स का, then उससे हम क्या कर सकते हैं, उसके रिडक्शन करके हम अल्कोहल प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड से रिएक्शन करता है तब होता है।
अब आपको एक प्रॉब्लम दी जा रही है, उस प्रॉब्लम को आपको कमेंट करना है। उस प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम क्या है, comment on the reaction of hydrogen with chlorine and chlorine and sodium. तो मतलब आपकी ज-, क्या होता है जब आपके क्लोरीन एंड सोडियम से रिएक्शन करते हैं तो उस पर हमें कमेंट करना है, रिएक्शन करके नहीं दिखाना है, रिएक्शन तो हम लोग पहले कर चुके हैं, ठीक है, लेकिन हमें यहाँ पर क्या करना है, कमेंट बताना है। तो जैसे कि जब आपका डाई hydrogen किससे रिएक्शन करता है, क्लोरीन से, तो हम लोगों ने देखा था कि डाई hydrogen था, डाई hydrogen मतलब आपका एच टू था और आपका क्या था, क्लोरीन, क्लोरीन आपका क्या था, सी एल टू था, ठीक है। रिएक्शन करके क्या बना रहे थे, two H C L hydrochloric acid बना रहे थे, ठीक है। तो ये क्या होता था, अब देखिए इसके पास क्या है, ये पहले आपस में अलग अलग हो जाते हैं एच प्लस के फॉर्म में, एच प्लस और एच प्लस hydrogen, ठीक है। और ये क्या है, सी एल के ऊपर माइनस चार्ज होता है, तो आपका ये क्या बन जाएगा, सी एल माइनस और सी एल माइनस, मतलब दो एच प्लस हो गया, दो सी एल माइनस हो गया। तो आपका ये क्या है, dihydrogen reduce chlorine into chloride, dihydrogen chlorine को क्लोराइड में, मतलब C L minus C L minus में क्या कर देता है, C L minus C L minus ion, ion में क्या कर देता है, तोड़ देता है। फिर खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है किसमें, एच प्लस आयन में, मतलब क्या दो डाई hydrogen था, एच टू था, वो क्या एच प्लस एच प्लस में चेंज हो गया और क्लोरीन को किसमें चेंज कर दिया, C L minus C L minus में। अब क्या करेंगे, अभी एच प्लस वाला एच, एक एच प्लस एक सी एल माइनस से बाउंड हो जाएगा, एक दूसरा एच प्लस दूसरे सी एल माइनस से बाउंड हो जाएगा और क्या बन जाएगा, टू एच सी एल हमारा बन जाएगा, ठीक है। तो आपका क्या बन गया, आपका पहले इसने तोड़ दिया दोनों को, देन क्या किया, दोनों ने इलेक्ट्रॉन पेयर बना लिया और एक दूसरे का जो है आपका प्लस और माइनस वाला शेयर करके आपका एक कोवैलेंट मॉलिक्यूल बना लिया और हमें क्या बन गया, आपका एच सी एल बन गया। ओके गाइस, तो आई होप आपको समझ में आया होगा। दूसरी प्रॉब्लम क्या थी कि सब सोडियम के साथ रिएक्शन करता है, तो गाइस सोडियम के भी ऊपर भी प्लस चार्ज होता है और आपका hydrogen के ऊपर भी प्लस चार्ज होता है, लेकिन सोडियम के ऊपर टू प्लस चार्ज होता है, hydrogen के ऊपर एक प्लस चार्ज होता है। अब hydrogen से रिएक्शन करती है, मतलब डाई hydrogen से रिएक्शन करता है आपका एन ए, इसके ऊपर होता है टू प्लस चार्ज, ठीक है, और hydrogen के ऊपर क्या है, एच टू है, तो इस, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। तो क्या करेगा, इसमें से ये, ये ब्रेक होगा, दो hydrogen, ये hydrogen जो था एच टू, एच टू था, आपको दूसरे पेन से लिख के दिखा दें, आपका ये ले लेते हैं, एच टू था तो और नहीं दिख रहा है यहाँ, ये, ये एच टू था तो ये किसमें ब्रेक हो गया, एच प्लस फिर एच प्लस, ठीक। अब एक एच प्लस क्या करेगा, एन ए से आके बाउंड कर लेगा, ठीक है, और एन ए क्या करेगा, अपना, अपना प्लस आयन किसको देगा, एच, दूसरे वाले एच को दे देगा और उसके ऊपर माइनस का चार्ज चला जाएगा और इसके ऊपर आपका ये बाउंड, देखिए दो एच प्लस एच प्लस में टूट गया, ठीक है गाइस। अब क्या होगा, जो एच होगा एन ए क्या करेगा, अपना जो एक प्लस वाला चार्ज है वो एच को दे देगा। अब एच के ऊपर क्या जाएगा, माइनस का चार्ज आएगा, और अब जब एच के ऊपर माइनस का चार्ज आ गया और एन ए के ऊपर प्लस का चार्ज आ गया तो एच एन ए क्या हो जाएंगे, बाउंड हो जाएंगे और ये क्या बना लेंगे, सोडियम हाइड्राइड बना लेंगे। ओके गाइज, जो अभी हम लोगों ने रिएक्शन पढ़ी थी किसकी वाली, आपने रिएक्शन पढ़ी अभी ना आपका मेटल वाली, वही वाली रिएक्शन ये हो रही है, ठीक है। तो I hope आपको ये रिएक्शन, ये प्रॉब्लम समझ में आई होगी। आप इसका सोल्यूशन लिख सकती हैं, जो लिखा हुआ बस इसी को कॉपी कर लीजिए, आपको समझ में भी आया होगा I hope. चलिए हम आगे चलते हैं यूजेस ऑफ hydrogen. तो आपका जो आपका बहुत ज़्यादा hydrogen, डाई hydrogen का आपका यूज है, hydrogen या डाई hydrogen दोनों एक ही है, ठीक है गाइस। तो आपका जो हम सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है डाई hydrogen, वो आपका अमोनिया बनाने में यूज़ होता है, सिंथेसाइज करने में, अमोनिया के सिंथेसिस में यूज़ होता है। अमोनिया से हम क्या कर सकते हैं, नाइट्रिक एसिड बना सकते हैं, ठीक है। अमोनिया से हम क्या बनाते हैं, नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर बनाते हैं। अमोनिया गैस आपकी बना डाली जाती है किसमें, आपके हमने बता, लास्ट टाइम में बताया था आपकी एयर कंडीशन में एसी में डाली जाती है। उसके अलावा अगर एसी में अमोनिया गैस ना हो तो कूलिंग ना करे, बड़े बड़े प्लांट होते हैं उसके अंदर वो लगाई जाती है जिससे वो प्लांट कूल रहे हैं, आपके जितने भी कोल्ड स्टोरेज होते हैं वहाँ। उसके अलावा आपके फ्रीज़र में भी लगाई जाती है। आपके नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र बनाया जाता है। नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र अमोनिया जो होता है, आपका जो नाइट्रोजन होता है वो आपका प्रोटीन का क्या होता है, बेस होता है, नाइट्रोजन से ही प्रोटीन प्राप्त होती है, ठीक है गाइस। तो जब हम जो खाद डालते हैं, फर्टिलाइज़र डालते हैं, तो नाइट्रोजन जो फर्टिलाइज़र बनाए जाते हैं अमोनिया से ही बनाए जाते हैं। सुना होगा आप लोगों ने अमोनिया डाली जा रही है खेत में, ठीक है, क्योंकि ये क्या होते हैं, इस सोर्स होते हैं किसका, प्रोटीन का। अगर आपके ये डालेंगे तो प्लांट्स में क्या होगा, फसलों में क्या होगा, प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा बढ़ेगी, प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा बढ़ेगी तो फसल अच्छी होगी और जो फसल को यूज़ करेगा उसको भी फ़ायदा होगा, ठीक है। नाइट्रिक एसिड का भी बहुत सारा यूज़ है, ठीक है। उसकी तो आपका दूसरा यूज़ क्या है, आपका डाइहाइड्रोजन यूज़ है मैन्युफैक्चर ऑफ वनस्पति फैट। जैसा कि अभी हम लोगों ने आप इससे पहले वाले पढ़ा था ऑर्गेनिक कंपाउंड में, इससे क्या हम प्राप्त कर सकते हैं, आप डालडा प्राप्त कर सकते हैं, वनस्पति फैट आप क्या कर सकते हैं, कोकोनट आपका वो जो ऑयल होता है, क्या कहते हैं, जो आप एडिबल फैट वाला ऑयल होता है, अभी हम लोगों ने रिफाइंड ऑयल, ठीक है, ये आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। इससे होता क्या, क्या करते हैं, कैसे प्राप्त करते हैं, हाइड्रोजनेशन करवाते हैं पॉली अनसेचुरेटेड वेजिटेबल ऑयल्स का, जैसे सोयाबीन के ऑयल का, कॉटन सीड्स के ऑयल का क्या करवा देते हैं, हाइड्रोजनेशन करवा देते हैं, जिससे हमें क्या प्राप्त हो जाता है, वनस्पति फैट प्राप्त हो जाता है, ठीक है। इसी तरह अगर हम जो है डाई hydrogen से क्या कर सकते हैं, थर्ड क्या है, हम जो है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में ऑर्गेनिक केमिकल्स बना सकते हैं, जैसे आपका मेथनॉल सबसे ज़्यादा बनाया जाता है इससे, इसका यूज़ करके, ठीक है गाइस। और उसके बाद आपका फोर्थ है आपका, इससे हम जैसा कि हमने देखा था इससे पहले, इससे पहले वाले लेक्चर में कि हम लोगों ने एच सी एल बनाया था, ठीक है, hydrogen का यूज़ करके। और आज भी अभी इससे पहले वाले जब हम समझ रहे थे जो एच सी एल बना हमारा, तो इससे हम एच सी एल बना सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल केमिकल है आपका, बहुत ज़्यादा यूज़फुल केमिकल एच सी एल है। इवन आपको ये पता होना चाहिए आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, आपके स्टमक में भी एच सी एल पाया जाता है, ठीक है, वो बना सकते हैं। इसी तरह हम जो आपका रॉकेट रॉकेट होता है, आपका अंतरिक्ष वगैरह में जाता है, स्पेस में जाता है, उस, उस रॉकेट का जो फ्यूल होता है वो भी hydrogen से ही, डाई hydrogen से ही बनाया जाता है। ओके गाइस, तो ये आपके फाइव आपके क्या थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट यूजेस थे। उसके अलावा आप ये देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो hydrogen का कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, सबसे ज़्यादा यूज़ अमोनिया बनाने में किया जाता है, फिर रिफाइनरी प्रोसेस वही आपका वनस्पति घी वगैरह में, ठीक है, फिर आपका मेथनॉल बनाने में किया जाता है, बाकी ट्वेंटी परसेंट अदर में किया जाता है। तो आप इसको पूरा बना लेंगे ऐसे ही। तो I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। कैसा लगा लेक्चर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर हेल्पफुल लगा हो तो लाइक भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। Thanks for watching.